Hello everyone, welcome to iaspoint. And जैसा कि आपको आज स्लाइड में दिख रहा होगा कि आज हम क्या चीज़ पढ़ने वाले हैं, राइट। सो अभी तक जो हम पढ़ रहे थे तो यहाँ पे हमने कंप्लीट किया था, जैसे हमारे कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हैं एंड कुछ नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, मतलब कि जो हमारे क्या थे संवैधानिक आयोग थे एंड उसके बाद जो हमारे गैर संवैधानिक आयोग थे, इन पे हमने चर्चा की थी। और इसको मैंने थोड़ा सा आपको डिटेल में भी समझाया है कि किसमें क्या है, लाइक कि इनका कार्यकाल कितना होता है, इनका काम क्या होता है, कब से स्टार्ट हुआ, कौन से आर्टिकल के अंतर्गत आता है। तो जैसे संवैधानिक है तो ऑब्वियसली कि उनमें आर्टिकल नंबर तो आने ही आने हैं। लाइक मैं यहाँ पे एग्जांपल दूँ आपको, तो आज आपको यहाँ पे दिख रहा है ना election commission जो हमारा है, यदि इसके बारे में ही मैं बात करूँ, इसके अंतर्गत कितने आर्टिकल आते हैं, तो हमने देखा था कि 223 से लेके 200 आपके जो आते हैं उनतीस तीस तक वो पूरे आर्टिकल इसमें आते हैं, राइट। और ये किस भाग में आता है, कैसे आता है, क्या है, सॉरी 224 था यहाँ पे। तो इस तरीके का हमें पूरा हमने देखा था पूरा इसका डिटेल। तो आप यहाँ पे हम लोग ये बात करेंगे कि इसमें से इनके कौन-कौन से पहले हेड बने थे, क्योंकि देखिए आप लोग यदि upsc का पेपर दे रहे हैं तो उसके लिए भी मस्ट है, या कि आप किसी भी लेवल का, रेलवे से लेके बैंक से लेके कोई भी लेवल का आप एग्जाम दे रहे हैं, और स्पेशली एमपीपीएससी वालों के लिए तो ये आप समझ के चलिए कि मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। एमपीपीएससी क्या, कोई भी स्टेट पीसीएस का एग्जाम है उनके लिए ना मतलब कुछ ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कई बार पूछे गए हैं। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट यही होगी कि पहले आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर उठा के देखिए, then आप फिर क्लास करिए, सो that आप बेटर फील करेंगे कि हाँ जो पढ़ रहे हैं तो थोड़ा सा हम सही पढ़ रहे हैं, ठीक है। बस आपको अब क्या करना है कि चुपचाप ध्यान से सुनते जाना है, इनके नाम को याद करने की कोशिश करना है, क्योंकि एग्जामिनर जो फंसाता है ना भाई, टफ जो कंपटीशन है बहुत टफ हो चुका है। यहाँ पे जितने भी election commission है उनके नाम दे दिए जाएंगे और एक नहीं होगा, उसमें से पूछेगा इनमें से निम्न में से कौन नहीं है। अब मतलब इसका मतलब सीधे है ना कि एग्जामिनर आपसे कह रहा है कि आप सारे के सारे नाम याद करो, पहले दूसरे से काम नहीं चलेगा। तो इसलिए थोड़ा सा हमें इसके लिए भी अब अवेयर रहना पड़ेगा, क्योंकि कुछ ऐसे भी लोग हैं जो कि राम पूरे रट्टा मार ही लेते हैं, तो फिर हम वहाँ पे पीछे रह जाएंगे। तो इसलिए जब तैयारी कर ही रहे हैं तो प्रॉपर तरीके से करें। और इसीलिए मैं आज आपको यहाँ पे ये बताऊंगी कि इनके कौन-कौन से मेंबर थे, जो कब कब इनका कार्यकाल था, कितने तक था, वर्तमान में कौन है, पहले कौन थे, लास्ट में कौन थे, वो सारी चीज़ें हम क्लियर करेंगे। और मैंने आपको पहले ही हिंट दे दिया कि पहला लास्ट के अलावा भी पढ़ना पड़ता है, क्योंकि क्वेश्चन कुछ अलग तरीके के ही आते हैं, उनका अलग ही लेवल होता है और आपको उस हिसाब से ही चलना पड़ेगा, अदरवाइज हम पीछे के पीछे ही रह जाएंगे। और इसलिए आप लोग अपनी रफ और पेन जो भी है आपके पास उठा लीजिए और चुपचाप लिखते जाइए। कुछ इनमें से रिलेटेड पॉइंट भी होंगे जो कि मैं आपको बताती जाऊंगी, ठीक है। तो यहाँ पे आज हम लोग पढ़ने क्या वाले हैं, ये पढ़ने वाले हैं हम chief election commissioner of India, यानी कि जो हमारा निर्वाचन आयोग है उसके अभी तक के जो हमारे चीफ कमिश्नर्स हैं वो कौन-कौन से हैं, इनका कार्यकाल कितना था, डजेंट मैटर कि इनका कार्यकाल कितना है, ये क्वेश्चन में नहीं आता, बट इनके नाम इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा हमारे लिए ज़्यादा ज़रूरी है। तो इनके आप पहले जो हेड हैं वो कौन थे? सुकुमार सेन। क्योंकि election commission का देखो मैं पूरा डिटेल यहाँ पे नहीं बताने वाली हूँ, सिर्फ नाम पे ही जाएंगे। आ, आपके लिए एक पूरा सेपरेट वीडियो है election commission का, तो आप प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। बस यहाँ पे आप इतना समझिए, election commission है उसका गठन कब हुआ था? 1950 में, ठीक है। किसके लिए? पूरे राष्ट्र में वोटिंग वगैरह कराने के लिए हुआ था। अब यहाँ पे क्या हुआ कि जो इसके पहले हेड बनाए गए थे वो कौन थे? सुकुमार सेन जी थे। कौन थे? सुकुमार सेन। कई बार का क्वेश्चन है, इसलिए इसमें एस्ट्रिक मार्क लगा ले आप, पूछा जाता है क्वेश्चन। तो पहले हेड कौन है? सुकुमार सेन, 1950 से उन्नीस सौ अंठावन, ये हुए पहले हेड। अब आता है दूसरा के वी के, और यहाँ पे जो आपका दिया गया है इनका नाम, आपको हिंदी इंग्लिश में कोई दिक्कत, देखो नाम लिखा है तो, तो इसमें आपको ऐसी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो ये कौन है? के वी के सुंदरम है, ठीक है, उन्नीस सौ अंठावन से सड़सठ तक। दूसरे व्यक्ति का नाम ना भी याद हो, बस एक बार आप फटाफट इसको देख लेंगे तो ये रहेगा कि हाँ मतलब इनमें से ऐसा व्यक्ति है। तो जैसे मैंने ऑप्शन बताया ना कि इस तरीके का भी पूछेगा कि तीन आपको नाम दे दिए, चौथा आपका अलग है, इन पूछा गया कि निम्न में से election commission के जो हेड है कौन नहीं है, ठीक है। अब कौन नहीं है में तो तीन तो ऑब्वियस है कि होने ही होने हैं, या तो स्टेट वाइज दे दिया कि स्टेटमेंट वाइज दे दिया कि इसमें से मतलब ये व्यक्ति, ये व्यक्ति, ये व्यक्ति, इसमें पहला, दूसरा, तीसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, इस तरीके का दे दिया, तो हम एग्जाम में फंसे ना, इसलिए ये सारे नाम एक बार हम रिकॉल कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कौन है? पहले सुकुमार सेन, दूसरे हैं कि जो आपके हैं के वी के सुंदरम, जो कि उन्नीस सौ अंठावन से उन्नीस सौ सड़सठ तक रहते हैं। उसके बाद तीसरे आते हैं एस पी सेन वर्मा, ठीक है। इनका क्या है? एस पी सेन वर्मा, इनके फुल फॉर्म पे ज़्यादा जोर मत दीजिएगा, वरना election commission की वेबसाइट पे आपको पूरा मिल जाएगा डिटेल, तो आप वहाँ से जाएं और यदि इनका फुल फॉर्म जानने का ही आपको शौक है तो election commission की वेबसाइट पे जाके आप सर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो जो एस पी सेन है तीसरे नंबर के, इनका कार्यकाल कब से कब तक था? उन्नीस सौ सड़सठ से बहत्तर तक। Then उसके बाद क्या था कि डॉक्टर नागेंद्र सिंह चौथे नंबर के थे, ठीक है, उन्नीस सौ बहत्तर से तिहत्तर। Then इसके बाद आपका आएगा टी स्वामीनाथन, तो ये जो थे टी स्वामीनाथन, ये थे तिहत्तर से सतहत्तर। देखो ये सन ना इसलिए कि उस टाइम पे कौन से प्रधानमंत्री थे, क्या किस टाइम का किस तरीके का बवाल चल रहा था, चुनावी स्थिति क्या थी, तो इनके समय का ज्ञान रहेगा तो थोड़ा बहुत हम चीज़ों को लिंक कर पाएंगे, ठीक है, कि कब क्या चल रहा था। उस टाइम पे टी स्वामीनाथन कौन थे? election commission के हेड थे। Then इसके बाद आता है यहाँ पे जो है एस एल, जो हमारे शकधर है, हाँ, एक कमेटी भी बनाई गई थी इनके उसमें नाम से, ठीक है। टी स्वामीनाथन कमेटी भी थी election commission में, एस एल शकधर कमेटी भी थी। ये कमेटी के बारे में हम लोग अलग से बात करेंगे, बस आज नाम पे ध्यान दीजिए आप लोग। तो एस एल शकधर है, इनके बारे में 1977 से बयासी इनका कार्यकाल था। देन उसके बाद है आर के जो आपका है त्रिवेदी, कौन है? आर के त्रिवेदी उन्नीस सौ बयासी से पचासी। और आर वी एस पेरी शास्त्री, कौन है? आर वी एस पेरी शास्त्री उन्नीस सौ छियासी से नब्बे। एंड uh, जो सबसे इम्पोर्टेंट नाइन्थ नंबर के श्रीमती बी एस रमा देवी, यानी कि जो बी एस रमा देवी है वो पहली हेड है वुमेन, ठीक है। election commission की जो वुमेन है पहली हेड वो कौन है? श्री बी एस यानी कि श्रीमती बी एस रमा देवी। तो प्लीज इससे अच्छे तरीके से चार पांच स्ट्रिक मार्क लगा के नोट करिए कि यहाँ पे बी एस रमा देवी जो है पहली महिला हेड है election commission की। वैसे इनका नंबरिंग क्या है? नौवां नंबर है, ठीक है। पहले पुरुष या महिला दोनों में से मिला के पहले हेड कौन है? सुकुमार सेन। नौवे हेड यानी कि पहली महिला हेड कौन है? बी एस रमा देवी, ठीक है। अब उसके बाद आता है कि टी एन सेशन जो है या हमारे बात करें टी एन सेशन, उनका कार्यकाल कितना था? तो देखो बी एस रमा देवी उन्नीस सौ नब्बे से नब्बे तक ही रहती है, ठीक है, ज़्यादा इनका मतलब वो नहीं हो पाता है। तो उसके बाद है टी एन सेशन, और ये भी उन्नीस सौ नब्बे से छियानवे तक रहते हैं। एंड आप लोगों के लिए होमवर्क है, मैंने तो चीज़ें पूरी आपको क्लियर करवा दी थी, ठीक है। अभी ये बताना इनका टेन्योर कितना है, ये जो बता रहा हूँ उन्नीस सौ नब्बे से नब्बे, नब्बे से छियानवे, तो वजह क्या होती रही होगी कि ये हट जाते रहे होंगे। तो प्लीज़ इनका टेन्योर यानी कि कार्यकाल आप बताइएगा कमेंट करके कि इनका कितना था, ठीक है। उसके बाद है एम एस गिल, कौन है? यानी कि एम एस गिल मनोहर सिंह गिल है, उन्नीस सौ छियानवे से दो हज़ार एक, और जेम्स माइकल लिंग दो जो है दो हज़ार एक से चार। कौन है? जेम्स माइकल लिंग दो या जे एम लिंग दो आप कह सकते हो। उसके बाद है टी एस कृष्णामूर्ति जो है दो हज़ार चार से पाँच तक हैं। बी वी टंडन जो हैं दो हज़ार पाँच से छः तक के हैं। एंड एन गोपाला स्वामी जो हैं वो दो हज़ार छः से नौ तक के हैं। एंड नवीन चावला आपके ये कब के हेड हैं? दो हज़ार नौ से दस तक। और जब ये लोग हेड आते हैं तो आपको एक बात और मैंने बताई थी कि पहले एक सदस्यीय निकाय था, देन दो द्विसदस्यीय निकाय होता है, फिर बहुसदस्यीय निकाय होता है, ठीक है। तो ये कब हुआ था, किस तरीके से हुआ था, ये भी आपको सारी चीज़ें ज्ञात होनी चाहिए और ये सब जानने के लिए आपको election commission का पहले पूरा वीडियो देखना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे कौन है? नवीन चावला दो हज़ार नौ से दस, और जो एस वाई कुरैशी, इन पे भी एस्ट्रिक मार्क आप लगाओ। जो एस वाई कुरैशी हैं ये दो हज़ार दस से दो हज़ार बारह तक रहते हैं। एंड मैंने क्यों कहा ऐसा? क्योंकि ये पहले मुस्लिम थे, ठीक है। कौन थे ये? पहले आपके मुस्लिम हेड जो बनते हैं वो कौन थे? एस वाई कुरैशी।
सो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए कि पहले मुस्लिम हेड, पहले हेड, पहली महिला हेड, तो सुकुमार सेन पहले हेड, महिला हेड बी एस रमा देवी जो नौवें नंबर की है, सत्रहवें नंबर की जो एस वाई कुरैशी हैं 2010 से 2012 तक जो रहते हैं वो पहले मुस्लिम हेड है निर्वाचन आयोग के, ठीक है। उसके बाद है अठारहवें नंबर के बी एस संपत 2012 से कब तक के आते हैं यहाँ पे 15 तक, और जो एच एस ब्रह्मा है, ठीक है, ये कब से कब तक के हैं, 2015 से 15 तक के ही हैं भाई ये भी। और नजीम जो हमारे हैं नसीम जैदी, ठीक है, ये कब से कब तक के हैं, 15 से 17। और ए के ज्योति जो है वो है 17 से 18, और ओम प्रकाश रावत 18 से 18 तक ही थे, और सुनील अरोड़ा जो थे कब से 2018। भाई यहाँ पे इतना ही डेटा लिखा गया है, अब दो चार बातें मैं बता रही हूँ आपको, वो याद रखना है, ठीक है। तेईस नंबर तक के तो हमने पढ़ लिया, कौन थे, सुशील अरोड़ा, सॉरी हाँ सुनील अरोड़ा थे, ठीक है। ये थे 2018 से 2021 तक, यहाँ पे आप लिख लीजिए 2021। कौन थे, सुशील अरोड़ा, तेईस नंबर के। चौबीसवें नंबर के कौन आते हैं, यहाँ पे आते हैं सुशील चंद्रा। कौन आएंगे, सुशील चंद्रा, ठीक है। कौन से नंबर के हैं, ट्वेंटी फोर्थ नंबर के हैं। इनका कार्यकाल कब तक रहता है, तो तेरह अप्रैल। देखो यहाँ पे मैं अभी जस्ट आपको पढ़ाने से पहले गूगल पे सर्च कर रही थी, तो कहीं पे आपको मिलेगा अनूप चंद्र पांडे, जो कि अभी लेटेस्ट के हैं, ठीक है। उससे पहले के थे सुशील चंद्रा, तो इसलिए जब भी क्वेश्चन में दोनों नाम आ जाए तो आपको अनूप चंद्र पांडे लगाना, लेकिन यदि दोनों में से एक नाम आ रहा है तो आपको सुशील चंद्रा आप लगा सकते हो, बट अभी वो नहीं है, क्योंकि जहाँ तक मुझे, मैंने कई सारी वेबसाइट देखी, क्लियरली तो नहीं, बट हाँ उसमें ये पता चला कि हाँ अभी अनूप चंद्र पांडे जी ही हैं जो कि सुशील चंद्रा की जगह लिए, ठीक है। इसलिए आपको याद रखना कि 24 नंबर के हमने किसे बताया, जो हमारे थे सुशील चंद्रा जी को बताया। Then उसके बाद हमने बताया कि जो 13 अप्रैल 2021 और इनका मतलब जो कार्यकाल था 21 में ही समाप्त हो गया था। उसके बाद आते हैं 25 नंबर के, और 25 नंबर के आपके हैं जो हमारे अनूप चंद कौन थे, पांडे थे, ठीक है। तो अनूप चंद पांडे जी जो हैं वो हमारे कौन से नंबर के हैं, 25वें नंबर के हैं। 9 जून 2021 को इन्होंने अपना पदभार संभाला, जो कि सुशील चंद्रा की जगह लेते हैं। सो प्लीज आप लोग थोड़ा सा अवेयर रहिएगा कि क्वेश्चन में किस तरीके के ऑप्शन आते हैं, क्योंकि ये लेटेस्ट में बता रहे हैं जो कि मुझे अभी तक का गूगल का मिला, ठीक है। और आपको भी कुछ यदि नया मिलता है तो प्लीज़ शेयर it, यदि नहीं है तो फिर आप इन दोनों में से ही कंफ्यूज नहीं होना है। वर्तमान में अभी अनूप चंद्र पांडे हैं, उससे पहले सुशील चंद्रा थे और उनसे पहले सुनील अरोड़ा थे तेईस नंबर के। तो अभी तक कुल 25 ऐसे मेंबर्स हैं जो कि बनाए जा चुके हैं। तो आपको वर्तमान के याद रखने हैं, पहली महिला हेड याद रखनी है, पहले हेड याद रखना, पहले मुस्लिम कौन थे, ये सारी चीज़ें इनसे आपको मतलब ये है कि देखो ये सारे नाम तो याद होने ही चाहिए, क्योंकि जो टी एस कृष्णामूर्ति है, या कि हम बात करें कि टी एन सेशन है, या कि जो शकधर एस एल शकधर है, टी स्वामीनाथन है, इनके लिए निर्वाचन आयोग में कई सारी कमेटियां गठित की गई थी कि किस तरीके का क्या होगा वहाँ पे सुझाव वगैरह देने के लिए। तो ये तो मैं एक कमेटी इनका पूरा अलग से वीडियो बना दूंगी सेपरेट, वहाँ पे हम लोग पूरा डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। और इसलिए भी इनका नाम आप लोग प्लीज़ थोड़ा बहुत एक दो बार पढ़ेंगे ना, तो जब भी कभी ऑप्शन में देखेंगे, मैं नहीं कहती आप रट्टा मारो, लेकिन जो पहले दूसरे ये फर्स्ट वाले उनको तो रट्टा मारना ही है। और इसके अलावा ये सारे नाम आप पढ़े रहेंगे तो कहीं ना कहीं यदि नाम आता है तो आप थोड़ा क्या होता है ना कि ज़रूरी नहीं कि हर क्वेश्चन का आंसर हमसे आता ही हो, कभी-कभी एलिमिनेशन मेथड भी हमें बहुत उपयोगी साबित हो जाती है। मान लीजिए कि किसी विधानसभा के मेंबर्स का ही नाम पूछा जा रहा, या तो कहीं पे संघ लोक सेवा आयोग के मेंबर्स का ही नाम पूछा जा रहा और उनमें से इनका भी एक दो नाम दे दिया, ठीक है। तो हमें नहीं पता कि उसका मेंबर्स कौन होगा या किसके बारे में बात की जा रही है, लेकिन ये पता था कि इनमें से ये मेंबर तो election commission के है, इधर तो आ नहीं सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से थोड़ा सा ना हमारा ये होगा कि चलो एक सिक्योर होगा कि ये तो ऑप्शन गलत ही होंगे, अब एक या दो में चूज करना पड़ेगा कि कौन होगा। इसलिए एक दो बार आप इसे देख लीजिएगा अच्छी तेज तर्राहट निगाहों से, ताकि कुछ थोड़ा बहुत आपको पता रहे, आइडिया रहे, ठीक है। एक बार फिर से हम लोग रिकॉल कर लेते हैं, पहले कौन थे तो सुकुमार सेन थे, दूसरे कौन थे के वी जो के वी के सुदर्शन जी थे, तीसरे कौन थे एस पी सेन सर वर्मा थे, और तीसरे जो हमारे चौथे आते हैं डॉक्टर नागेंद्र सिंह थे, पांचवें कौन थे ए टी स्वामीनाथन थे, छठवें नंबर की बात करें तो छठवें नंबर में एस एल शकधर थे, आर के त्रिवेदी सातवें नंबर के, आर वी एस पेरी जो शास्त्री हैं वो हमारे कौन से नंबर के आ जाएंगे, वो हमारे आएंगे आठवें नंबर के श्रीमती बी एस रमा देवी जो आती हैं नौवें नंबर की पहला महिला हेड है, और टी एन सेशन जो सॉरी सेशन है, तो ये कौन से नंबर के हैं, दसवें एम एस गिल जैन। उसके बाद है आपका एम एस गिल का मनोहर सिंह गिल है, और जेम्स माइकल लिंगदोह, लिंगदोह ही नाम याद रखेंगे काफ़ी है, ठीक है। तो जेम्स माइकल लिंगदोह, और उसके बाद आपके आ जाएंगे T S Krishnamurthy, B B Tandon, N Gopalaswami, Naveen Chawla, S Y Qureshi जो कि पहले मुस्लिम हेड है। उसके बाद आपके आ जाएंगे यहाँ पे यदि हम देखें तो नवीन चावला हो गए, एस वाई कुरैशी सत्रहवें नंबर के हैं, ठीक है। बी एस जो संपत हैं वो भी आपके कौन है, आ, मतलब कि अठारहवें नंबर के, और एच एस ब्रह्म जो कि उन्नीसवें, नसीम जैदी बीसवें, और ए के ज्योति इक्कीसवें, तो दूसरी महिला हेड ये भी हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद है ओम प्रकाश रावत और सुनील अरोड़ा, सुनील सुशील चंद्रा जो सुनील अरोड़ा हैं, ठीक है। उसके बाद है सुशील चंद्रा, और सुशील चंद्रा के बाद पच्चीसवें नंबर, किस कौन से नंबर, चौबीसवें, देन पच्चीसवें, पच्चीसवें नंबर के कौन होंगे, अनूप चंद्र पांडे, जो कि किसकी जगह लेंगे, जो कि जगह लेंगे आपके सुशील चंद्रा की, ना कि सुनील अरोड़ा की। सो आपको ये चीज़ें याद रखनी है। और आज हम कब पढ़ रहे हैं, आज हम पढ़ रहे हैं तेरह अप्रैल को, ठीक है।
ये तेरह अप्रैल की डेट है और यहाँ से जब चीज़ें पढ़ रहे हैं तो आपको थोड़ा सा इसके बारे में पूरा डिटेल अच्छे तरीके से पता होनी चाहिए। 2022 मैं अभी से बता दे रही हूँ क्योंकि ये एक साल में भी बदल जाते हैं, इसलिए आपको होना कि मैडम ने तो गलत पढ़ा दिया था। तो भाई आज तक का डाटा मैं बता रही हूँ, मुझे जो खोज खाज के मिला <laughs> वो मैं यहाँ पे आपको शेयर कर रही हूँ, ठीक है। इसके बाद भी आपको कुछ नया मिलता है सो प्लीज़ आप भी शेयर कर सकते हैं, क्योंकि ह्यूमन एरर या इंसान से गलती हो ही जाती है। हालांकि मैंने कोशिश की है गलती ना हो, लेकिन हो ही गई होगी तो क्या ही करूँगी, तो आप लोग उसे सुधार भी सकते हैं, तो इतनी तो उम्मीद मैं कर सकती हूँ, ठीक है। सो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, और हम पढ़ेंगे अब upsc के चेयरमैन कौन-कौन से हैं, क्योंकि मैं फिर बता दूं कि इनसे क्वेश्चन बनते हैं। सो प्लीज़ आप लोग इन्हें पढ़िए, रट्टा मारिए, और वही एक लास्ट सोल्यूशन है, कोई दूसरा चारा है नहीं, ठीक है। So wish you all the best.